Back to the channel banking Sarthi. So guys, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं 22 December का the vocab show, जिसमें हम कवर करेंगे आज की बहुत ही इंपॉर्टेंट वोकेबलरीज। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का सबसे पहला वर्ड है रिबफ। रिबफ क्या होता है? ये एक वर्ब है जिसका मतलब होता है refuse to accept a suggestion, a request और एन ऑफर। यानी कि किसी के दिए गए ऑफर, सजेशन या रिक्वेस्ट को रिफ्यूज़ कर देना, मना कर देना, क्या कहलाता है? रिबफ कहलाता है। इसके सिनोनिम्स क्या हो जाएंगे? रिजेक्ट या स्पर्न। एंटोनिम्स क्या हो जाएंगे? एक्सेप्ट या welcome. याद करने की ट्रिक देखिए, मेरे फ्रेंड्स के पब जाने के ऑफर को मैंने रिबफ किया। ओके, तो इस ट्रिक से आप ये वर्ड याद रखोगे। एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल क्या है? She received a humiliating rebuff from his manager. यानी कि उसने अपने मैनेजर से ह्यूमिलेटिंग यानी इंसल्ट करने वाला रिबफ मिला उसे अपने मैनेजर से, यानी रिफ्यूज़ कर दिया उसके मैनेजर ने उसके सजेशन को। ठीक है, मूव करते हैं नेक्स्ट वर्ड पे। नेक्स्ट वर्ड है एमिएबल। एमिएबल क्या होता है? ये एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है open and responsive to suggestions, willing to accept और be influenced by a suggestion. यानी कि ऐसा होना जो कि कोई भी सजेशन या कोई भी चीज़ को एक्सेप्ट कर ले, उस पर रिस्पॉन्सिव हो, या कोई भी सजेशन है उससे इन्फ्लुएंस्ड हो जाए, उसे एक्सेप्ट करने के लिए इच्छुक हो, वो कहलाता है एमिएबल। सिनोनिम्स क्या हो जाएगा? कंप्लायंट या बीडेबल। एंटोनिम्स क्या हो जाएगा? अनकॉपरेटिव। याद करने की ट्रिक देखिए, किंग के सारे मैन एमिएबल हैं, यानी किंग के सारे मैन जो हैं वो उनकी बात मानते हैं, उनके सजेशन को एक्सेप्ट एक्सेप्ट करते हैं, विलिंग और इच्छापूर्वक एक्सेप्ट करते हैं। ठीक है, तो इस ट्रिक से आप ये वर्ड याद रखोगे। एग्जाम्पल देखिए, she was always a very amiable child, यानी वो हमेशा से एक ऐसी चाइल्ड है जो कि विलिंग होती है कोई भी सजेशन को एक्सेप्ट करने के लिए। ठीक है, तो हमने यहाँ पे देखा कि इस वर्ड को हम सेंटेंस में किस तरह से यूज़ करेंगे। मूव करते हैं नेक्स्ट वर्ड पे। नेक्स्ट वर्ड है नेस्टी। नेस्टी क्या है? ये एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है वेरी बैड और अनप्लीजेंट, यानी कि कोई भी चीज़ जो कि बहुत बुरा है, अनप्लीजेंट है, वो क्या कहलाता है? नेस्टी कहलाता है। हिंदी में कहेंगे बहुत ख़राब होना। ठीक, सिनोनिम्स क्या हो जाएगा? आवफुल या वाइल्ड। एंटोनिम्स क्या हो जाएगा? स्लाइट या डिलाइटफुल। याद करने की ट्रिक देखिए, ज़्यादा सॉल्ट से टेस्टी नाश्ता नेस्टी हो गया, यानी ज़्यादा सॉल्ट पड़ने से जो नाश्ता टेस्टी हुआ करता था वो अब क्या हो गया? नेस्टी हो गया, यानी बहुत ख़राब हो गया, उसका टेस्ट बहुत ही अनप्लीजेंट हो गया। ठीक है, एग्जाम्पल ये आप खुद बनाओगे और कमेंट बॉक्स पे लिखना है आप लोगों को, और भूलना नहीं है। ठीक है, मूव करते हैं नेक्स्ट वर्ड पे। नेक्स्ट वर्ड है इंसुरेशन।
अब इंसरेशन क्या है? ये एक नाउन है जिसका मतलब होता है a violent uprising against an authority और गवर्नमेंट, यानी कि कोई विरोध होना, वायलेंट विरोध होना, जिस किसके खिलाफ? किसी अथॉरिटी के खिलाफ या गवर्नमेंट के खिलाफ। जब सरकार के विरोध में कोई वायलेंस होता है तो वो क्या कहलाता है? इंसर्जन, इंसरेशन। ठीक है, हिंदी में कहेंगे विद्रोह। सिनोनिम्स क्या हो जाएगा? रिबेलियन या रिवॉल्ट। एंटोनिम्स क्या हो जाएगा? सरेंडर या सबमिशन। याद करने की ट्रिक देखिए, क्विक एक्शन ना लेने पर पब्लिक इंसरेशन करने लगी, यानी पब्लिक चाहती थी कि कोई भी मैटर में एक्शन क्विक हो, लेकिन गवर्नमेंट में ऐसा नहीं किया, गवर्नमेंट ने क्विक एक्शन नहीं लिया तो पब्लिक ने क्या किया? इंसरेशन किया गवर्नमेंट के अगेंस्ट। तो इस ट्रिक से आपको ये वर्ड याद रहेगी। एग्जाम्पल देखते हैं, years of discontent turn into armed insurrection. बहुत सालों से जो डिसकंटेंट चल रहा था, झगड़ा चल रहा था, वो किस में बदल गया? आर्म्ड इंसरेशन में, यानी कि फिर हथियार से इंसरेशन होने लगी, यानी वायलेंस होने लगा, लड़ाई होने लगी। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है क्रॉस स्वर्ड्स। ये क्या होता है? ये एक फ्रेजल वर्ब है, यहाँ पे लिखना मैं भूल गई थी, यहाँ ये एक फ्रेजल वर्ब है जिसका मतलब होता है डिसअग्रीड और आर्ग्यूड विथ समवन, यानी जब हम किसी से अग्री नहीं करते या किसी से कोई बात पे बहस हो जाती है, क्या कहलाता है? क्रॉस्ड स्वर्ड्स। ठीक है, स्वर्ड्स को हिंदी में क्या कहते हैं? तलवार। तो मतलब तलवार खींच जाना, यानी डिसअग्री हो जाना, बहस करना कहलाता है क्रॉस स्वर्ड्स। सिनोनिम्स क्या हो जाएगा? ब्राउल या लॉक हॉर्न्स। लॉक हॉर्न का ही मतलब यही होता है। ठीक, याद करने की ट्रिक देखिए, स्लैंग वर्ड यूज़ करने पर दोनों में क्रॉस वर्ड्स हो गया, यानी जब इनअप्रोप्रिएट वर्ड का यूज़ होने लगा तो दो लोगों में आपस में क्या हो गई? बहस बहस होने लगी। ठीक है, तो इस ट्रिक से आपको ये वर्ड याद रहेगा। एग्जाम्पल देखते हैं, he cross words with his boss over the matter. तो कोई मैटर था जिससे, जिसपे उसके, उसे अपने बॉस से क्या हो गई? बहस हो गई। ठीक है, तो इस तरह से हमने देखा कि इस फ्रेजल वर्ब को हम सेंटेंस में किस तरह से यूज़ करेंगे। तो उम्मीद करती हूँ सारे के सारे वर्ड्स आपको पसंद आए होंगे और ट्रिक्स भी आपको हेल्पफुल लगी होंगी। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और कमेंट में अपनी फीडबैक ज़रूर दें, और जो वर्ड आपको होमवर्क के लिए दिया गया है उसका सेंटेंस फ्रेम करके भी ज़रूर लिखें। So this is for today, thank you and have a nice day.